C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर 125, Sabaq-20, Qudrati Gas। कुदरत ने इंसान की सहूलत और आसाइश के लिए तरह-तरह की चीज़ें पैदा की हैं। ये चीज़ें ज़मीन के ऊपर और नीचे सभी जगह मौजूद हैं। जैसे-जैसे इंसान के इल्म में इजाफ़ा होता गया, उसने कुदरत की पैदा की हुई चीज़ों को दरियाफ़्त करना और इस्तेमाल करना भी सीख लिया। उन्हीं चीज़ों में एक क़ुदरती गैस भी है। अब तक दरियाफ़्त किए गए ईंधन में क़ुदरती गैस सफाई और सहूलत के एतबार से सबसे बेहतर है। लकड़ी, कोयला, मिट्टी का तेल, डीजल और पेट्रोल के इस्तेमाल से धुआँ पैदा होता है, जो फ़ज़ा को आलूदा करता है। क़ुदरती गैस के इस्तेमाल से इस आलूदगी में कमी आती है। क़ुदरती गैस का इस्तेमाल इंसानी तरक्की की एक अहम मंजिल है। क़ुदरती गैस दरअसल कई गैसों का मजमुआ होती है। इसमें खुसूसन मीथेन और ईथेन की मिक़दार ज़्यादा है। इनके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन सल्फाइड और नाइट्रोजन गैसें भी होती हैं। क़ुदरती गैस आमतौर पर ज़मीन में दबे हुए मुर्दा हैवानात और नबातात के सड़ने गलने से पैदा होती है। ज़मीन के अंदर तरह-तरह के अमल से गुजरने के बाद ये गैस इकट्ठा होती है, जिसे ज़मीन से कुआँ खोदकर हासिल किया जाता है। ये गैस बेरंग और जहरीली होती है और आग बहुत जल्द पकड़ती है। कुछ क़ुदरती गैसें बग़ैर साफ़ किए इस्तेमाल की जा सकती हैं, लेकिन ज़्यादातर गैसें सफाई के मखसूस अमल से गुजरने के बाद ही इस्तेमाल के काबिल होती हैं। क़ुदरती गैस को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा सकता है। इसके दो तरीक़े हैं। पहला पाइपलाइन के ज़रिए और दूसरा 160 डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करके पानी की शक्ल में टैंकर के ज़रिए। सफ़ा नंबर 126। आज के दौर में क़ुदरती गैस घरेलू और सनती ज़रूरतों को बड़े पैमाने पर पूरा कर रही है। क़ुदरती गैस का इस्तेमाल सिर्फ ईंधन के तौर पर ही नहीं होता, इससे नकली रबर, रेशम, नायलॉन और प्लास्टिक भी बनाए जाते हैं। इससे खाद भी तैयार की जाती है। क़ुदरती गैस से कई दूसरी गैसें भी बनती हैं और उनसे भी तरह-तरह की चीज़ें तैयार की जाती हैं।
क़ुदरती गैस में बड़ी ताकत है और ये बड़े कारखाने और रेलगाड़ियाँ चलाने के भी काम आती है। क़ुदरती गैस में एक ऐसी गैस भी होती है जिससे बनी हुई चीज़ों पर पानी, गर्मी, सर्दी, तेज़ाब किसी का असर नहीं होता। उससे एक किस्म का पतला कागज़ भी तैयार होता है। ये कागज़ पानी, सर्दी और गर्मी से महफूज रहता है। इस कागज़ में चीज़ें लपेटकर दूर दराज मकामात तक भेजी जाती हैं। गरज ये कि क़ुदरती गैस मौजूदा दौर में इंसान की मुख्तलिफ़ ज़रूरतों को पूरा करने का एक अहम ज़रिया है। एक, लफ्ज़ और मानी।
कुदरत,
खुदा की ताकत।
आसाइश,
आराम, सहूलत। सफ़ा नंबर 127।
इजाफा,
बढ़ाना, तरक्की, ज़्यादती।
दरियाफ्त करना,
पूछना, मालूम करना।
फ़ज़ा,
माहौल।
आलूदा,
गंदा।
आलूदगी,
मिलावट, गंदगी।
मजमुआ,
कई चीज़ों का जमा होना।
मिक़दार,
तोल, वज़न।
हैवानात,
हैवान की जमा, जानवर, जान रखने वाला।
नबातात,
नबात की जमा, पेड़ पौधे।
मखसूस,
ख़ास, ख़ास किया हुआ या ख़ास बनाया हुआ।
दूर दराज,
बहुत फासले पर, बहुत दूर।
मकामात,
मकाम की जमा, जगह।
दौर।
ज़माना। दो, गौर कीजिए।
हम ग़िज़ा को पका कर खाते हैं। पकाने के लिए ईंधन की ज़रूरत होती है। इसके अलावा भी बहुत से कामों के लिए ईंधन चाहिए। गाड़ियाँ, रेल, जहाज़ और कारखाने वगैरह ईंधन ही से चलते हैं। ईंधन कई शक्लों में मिलता है, जैसे लकड़ी, कोयला, मिट्टी का तेल, डीजल और पेट्रोल। अब क़ुदरती गैस नाम का एक नया ईंधन दरियाफ्त हुआ है, जिससे बड़े बड़े काम लिए जा रहे हैं। गैस के इस्तेमाल से बड़ी हद तक आलूदगी भी पैदा नहीं होती।
सफ़ा नंबर 128। तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, ईंधन के तौर पर कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं?
बे, क़ुदरती गैस किन गैसों का मजमुआ है?
जीम, क़ुदरती गैस की क्या खसूसियात हैं?
दाल, क़ुदरती गैस को एक जगह से दूसरी जगह कैसे भेजा जा सकता है?
हे, क़ुदरती गैस से कौन कौन सी चीज़ें तैयार की जाती हैं?
चार, इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
इजाफा, मजमुआ, हैवानात, जदीद, मकामात।
पाँच, इन जुमलों को सही लफ्ज़ों से पूरा कीजिए।
अलिफ, क़ुदरती गैस खाली जगह और सहूलत के एतबार से सबसे बेहतर है।
सफाई या गंदगी,
बे, क़ुदरती गैस दरअसल खाली जगह का मजमुआ होती है।
कई गैसों या दो गैसों,
जीम, ये गैस बेरंग और खाली जगह होती है और आग बहुत जल्द पकड़ती है।
खुशगवार या जहरीली,
दाल, क़ुदरती गैस का इस्तेमाल सिर्फ खाली जगह के तौर पर ही नहीं होता।
ईंधन या आग,
हे, इससे एक किस्म का खाली जगह कागज़ भी तैयार होता है।
पतला या मोटा। छः, आपने पढ़ा कि हैवानात और नबातात हैवान और नबात की जमा हैं। इसी तरह आप उस्ताद की मदद से यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों की जमा बनाइए।
ख़याल, एहसान, एहसास, मकान, मकाम।
सफ़ा नंबर एक सौ उनतीस। सात, इस Sabaq से ऐसे चार जुमले लिखिए जिनमें ईंधन का लफ्ज़ आया है। आठ, यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों को दिए गए खानों के मुताबिक लिखिए, जिसमें एक खाना इस्म का है, दूसरा खाना फ़ेल का है और तीसरा खाना सिफत का है। दिए गए लफ्ज़ों को इन खानों के मुताबिक लिखिए।
ठंडा, पैदा करना, जगह, बड़ा, कोयला, इजाफा होना, पानी, धुआं, क़ुदरती, गैस, चलना, सड़ा, होना, सीखना, जहरीली, तेज़ाब, गुज़रना, पतला, कुआं, पकड़ना, नकली, कागज़, गलना, सफाई।
नौ, खाली जगहों में का, की, के और को का सही इस्तेमाल कीजिए।
अलिफ, इंसान की सहूलत और आसाइश के लिए तरह तरह खाली जगह चीज़ें पैदा की हैं।
बे, कुदरती गैस खाली जगह इस्तेमाल से इस आलूदगी में कमी आती है।
जीम, क़ुदरती गैस कई गैसों खाली जगह मजमुआ होती है।
दाल, क़ुदरती गैस खाली जगह एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा सकता है। सफ़ा नंबर 130।
हे, ये बड़े कारखाने और रेलगाड़ियाँ चलाने खाली जगह भी काम आती हैं।
वाव, मौजूदा दौर में इंसान खाली जगह मुख्तलिफ़ ज़रूरतों को पूरा करने का एक अहम ज़रिया है। दस, दिए हुए लफ्ज़ों को दिए गए खानों के मुताबिक लिखिए, जिसमें एक खाना वाहिद का है और दूसरा जमा का।
गैस, इंसानों, ज़मीन, सहूलतें, लकड़ी, दरियाफ्तें, तेल, फ़ज़ाएँ, पानी, गाड़ियाँ, रोशनी, सनअतें, टैंकरों, रेशम, कागज़ों, ईंधन।
ग्यारह, खाली जगहों में सही लफ्ज़ भरिए।
अलिफ, कागज़ खाली जगह है।
पतला या पतली,
बे, ज़मीन खाली जगह है।
ठंडा या ठंडी,
जीम, कुआँ खाली जगह है।
गहरा या गहरी,
दाल, गैस खाली जगह है।
निकलता या निकलती,
हे, कोयला खाली जगह है।
जलती या जलता,
वाव, पानी खाली जगह है।
बरसती या बरसता। सफ़ा नंबर 131। बारह, यहाँ तीन कॉलम दिए गए हैं, जिसमें एक कॉलम माजी का है, दूसरा कॉलम हाल का है और तीसरा कॉलम मुस्तकबिल का है। दिए हुए जुमलों को मिसाल के मुताबिक बदलकर लिखिए।
मिसाल, माजी, वो पढ़ता था। हाल, वो पढ़ता है। मुस्तकबिल, वो पढ़ेगा।
तेरह, अलिफ और बे के दरमियान दिए गए इशारों की मदद से बेतरतीब हुरूफ को तरतीबवार बे के खानों में लिखिए। कॉलम अलिफ,
अलिफ, लाम, छोटी ये, छोटी हे, वाव।
एक त्यौहार का नाम,
बे, लाम, गाफ, अलिफ, बे।
एक फूल का नाम।
जीम, लाम, मीम, गाफ, नून गुन्ना।
एक दिन का नाम।
दाल, लाम, मीम, छोटी ये, वाव।
एक सब्जी यानी तरकारी का नाम।
हे, मीम, चे, रे, अलिफ।
एक महीने का नाम।
वाव, शीन, शीन, काफ, मीम।
एक मेवे का नाम।
जे, काफ, बे, छोटी ये, रे।
एक पालतू जानवर का नाम।
हे, ते, अलिफ, चे, छोटी ये।
एक जंगली जानवर का नाम।
तोय, गाफ, नून, अलिफ, रे, वाव।
एक फल का नाम।
ये, बे, काफ, ते, वाव, रे।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब इब्तिदाई उर्दू, Sabaq-20 Qudrati Gas. समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.